मेरा सवाल केजरीवाल जी आपसे है। Uttarakhand की जब जब चर्चा होती है तो यहाँ के पर्वतीय इलाकों की चर्चा ज़्यादा होती है, क्योंकि अगर सुख सुविधाओं का अभाव है तो पर्वतीय क्षेत्रों में अभाव है। अभी भी प्रसव के लिए महिलाएं जब जाती हैं तो बीच रास्ते में उनको दम तोड़ना पड़ता है। उन तमाम चीज़ों को देखते हुए, इन समस्याओं को देखते हुए क्या विज़न है आपके पास कि पहाड़ तक आप बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचा पाएंगे जो 21 साल में नहीं हो पाया?
होनी चाहिए थी, नीयत नहीं थी। मेरा अपना एक्सपीरियंस पिछले सात साल दिल्ली को चलाने का ये है कि सरकारों में पैसे की कमी नहीं है, नीयत की कमी है। अगर साफ नीयत वाली सरकार आए तो सब कुछ हो सकता है। इन्होंने, कर्नल साहब तो अभी नेता भी नहीं बने थे, पिछले कई सालों से ये वहाँ से फौजी रिटायर होके और पहाड़ों के अंदर बच्चों को रोजगार दे रहे हैं। लगभग दस हज़ार बच्चों को ये फौज में भर्ती करा चुके हैं ट्रेनिंग दे दे के। तो इनको क्या पड़ी थी, पर ये कर रहे हैं, समाज सेवा कर रहे हैं अपने, because इनको Uttarakhand से प्यार है, Uttarakhand के लोगों से प्यार है। तो पहाड़ों के अंदर काम करने का, जब केदारनाथ का वो हुआ था, मतलब वो आपदा आई थी, तो उसके बाद लोगों को लग रहा था कि पता नहीं वापस केदारनाथ वैसे बन पाएगा नहीं बन पाएगा। इनकी पूरी टीम ने जाके वहाँ का पूरा पुनर्निर्माण किया था। तो इनको पूरा एक्सपीरियंस है पहाड़ों के ऊपर काम करने का। हमारा विजन है कि हर गांव के अंदर स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचें। आज मुझे बताता बताया जाता है कि पहाड़ों में, गांव में स्वास्थ्य सेवाएं बिल्कुल नहीं है। वो डंडी कंडी वाला एक बताते हैं लोकल सिस्टम है, जिसमें एक चारपाई के ऊपर डंडे पे वो बिठा के और फिर उस वहाँ पे मरीज को लेके और वो दूर अस्पताल में पैदल लोग जाते हैं।
बिल्कुल।
इक्कीसवीं सदी का भारत है ये। हम क्या कर क्या रहे हैं? हम इस पचहत्तर साल, आज़ादी के पचहत्तर साल बाद भी अगर हम अपने गांव के अंदर बेसिक सुविधाएं नहीं पहुंचा पाए तो फिर हमारी सरकारों ने सत्तर साल में किया क्या? बहाने सौ हैं कि पहाड़ों में ये नहीं हो सकता, इधर ये नहीं हो सकता। हमारी दिल्ली में सरकार बनी, उसके पहले भी खूब बहाने थे, सरकारी अस्पतालों का बुरा हाल था, आज शानदार बना दिया हमने सरकारी अस्पताल। तो जैसे दिल्ली में करके दिखाया, ऐसे यहाँ भी करके दिखाएंगे।